तो देखिए फ्रेंड्स, आज फिर हम आपको एक ऐसे मंदिर के दर्शन कराने जा रहे हैं जो कि पूरे भारतवर्ष में ही नहीं, पूरे विश्व में कह दीजिए कि अकेला ही ऐसा है मंदिर जिसके आप अलौकिक दिव्य दर्शन करके आप भी धन्य हो जाएंगे। तो एक बार ज़रूर से ज़रूर आप इस मंदिर के दर्शन अवश्य करें। ये मंदिर कहाँ है और क्या और किस मंदिर की क्या खास विशेष बात क्या है, तो ये सब बातें मैं इस वीडियो में बताऊंगी। ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। तो देखिए, ये है उज्जैन का वह मंदिर जहाँ पर माँ माँ पार्वती ने अपने हाथों से वट का वृक्ष लगाया था। हाँ, बिल्कुल वही वृक्ष जो माता पार्वती ने अपने हाथों से लगाया है, वो वृक्ष आज तक मतलब यहाँ पर लगा हुआ है। और देखिए कितनी मंदिर में भीड़ है, तो बहुत दूर दूर से श्रद्धालु इस मंदिर में उस वट वृक्ष के दर्शन करने के लिए आते हैं और दर्शनों का लाभ लेते हैं और साथ में पूजा पाठ आदि भी करवाते हैं। तो पंडित जी द्वारा यहाँ पर पूजा पाठ आदि भी करवाई जाती है। तो देखिए, इतना प्राचीन मंदिर है, ऐसा मंदिर पूरे विश्व में कहीं नहीं होगा जो कि माता पार्वती ने जहाँ पर अपने हाथों से वट का वृक्ष लगाया हो। तो देखिए, यही वो स्थान है जहाँ पर माता रानी ने अपने हाथों से वट वृक्ष लगाया था। तो इस स्थान की काफ़ी मान्यता है और काफ़ी महत्व बढ़ जाता है, क्योंकि माँ पार्वती के हाथों के लगाया हुआ वट वृक्ष आज तक है। और ये देखिए, यहाँ पर पंडित जी द्वारा भी पूजा पाठ करवाई जा रही है। तो देखिए, सरयू नदी के किनारे, सरयू नदी कहने सॉरी शिप्रा नदी के किनारे पर यह मंदिर स्थित है। और ये देखिए, और बहुत ही अच्छा चारों तरफ मनोरम दृश्य है। बहुत काफ़ी वैसे बड़ा मंदिर है और काफ़ी श्रद्धालु यहाँ आते रहते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर जो भी मन्नत आप मांगे तो वो आपकी मन्नत ज़रूर पूरी होती है। तो देख ही पा रहे होंगे लोगों ने अपनी मन्नतों के कितने धागे बांधे हुए हैं। तो बहुत ही अच्छी ये देखिए शिप्रा नदी, साथ में मैं आपको इसके ही किनारे पर ये बना हुआ है, काफ़ी भव्य मंदिर है। तो अगर आप उज्जैन आते हैं तो जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ, जो यहाँ के दिव्य दिव्य मुख्य मंदिर हैं उनके दर्शन आप ज़रूर करें, जो कि आपको ऐसे मंदिर पूरे भारतवर्ष में कहीं और जिन मतलब ऐसे मंदिर आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि मंदिर की खाली बिल्डिंग से मतलब नहीं होता है, इनका मंदिरों का अपना अपना विशेष महत्व भी होता है। इसलिए मैं कहूँगी कि आप इन मंदिरों में आएँ और दर्शनों का लाभ अवश्य लें। जय भोलेनाथ।